तो आप लोग देख सकते हैं यादा हिंदो की ओफिसली वेबसाइट है जिस पे लिखा हुआ है डियो अंतिम अवधी के परिक्षा को समाप्त कर देता है दिली उसी विजाले में देश्द भर के COVID-19 मामलों में वृधी देखते हैं अंतिम वर्स के छात्रों के परिक्षाइगा स्थागित कर देने के लिए तयार है जो मई में सुरू होने वाले थे जो 15 तारिक से सुरू होने वाले थे ड्यू के वरिष रदिकारी ने पुष्टी की की परिक्षाब एक जून से होगी जिसके लिए अधिसूचना जल्दी जारी कर दी जाएगी ड्यू के डी एन ऑफ एक्जामिनेशन डी एस रावत ने कहा सनिवार के सभी विभागों को परमुख और दीन के साथ बैठक हुई मतलब बड़ी बैठक हुई है बैठक क्या देक्षता कुलपती ने कहा जो सबसे बड़ा होता है उनमें से कि यहां निन्ने लिया गया है कि अंतिम वर्स के चात्रों के लिए जो लास्ट येर के चात्रे हैं परिक्षाई 1 जून को इस्तागित कर दी जाएगी मतलब 1 जून के लिए उन्हें टाल दिया गया है 1 जून से उनका एक्जाम होगा सूमबहर को इस बारे में अधिस उचना जारी की जाएगी मतलब जो जानकरी आपको दे दी जाएगी अधिकारियों ने कहा कि परिक्षा ओनलाइन वोड में ही आयोजित की जाएगी और बाद में अन्य बैचों के बारे में निर्ने लिया जाएगा मतलब जो एक्जाम होंगे वो ऑनलाइन होंगे बांकि जो बच्चे बचेंगे उनका क्या करना वो बाद में निर्ने लिया जाएगा उन्होंने कहा मध्य बैच के परिक्षा अभी रद कर दी जाएगी जो फैसला है इनके पीच क्या करना है इनका जो फैसला इन्हें बाद में लिया जाएगा अब तक टर्मिनल वर्स के बच्चों के लिए परिक्षा इस्थगित कर दी गई कई चात्रों और सिक्षकों संगों ने प्रसासन के परिक्षा को इस्थागित का आग्रह किया 30 सप्रेल को लिखे पत्र डूटा ने कहा यह तथे यह आप पढ़ सकते हैं कुदी जो भी चीज़ है इसमें आप पढ़ सकते हैं मैंने इंपोर्टेंट ज्यादा थी वो मैंने आपको पता दिया है इस वेबसाइट का लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा पहां से भी पढ़ सकते हैं कर दो